नमस्कार प्रियजनों, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ आपके अपने शुभचिंतक वीना शर्मा। आप आए मेरे चैनल पर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। बात करेंगे उन बच्चों के बारे में जिन बच्चों के विवाह की उम्र निकल गई है और लगभग हम समझते हैं हमारे अत्याधुनिक समाज के हिसाब से भी 35 से 40 की उम्र जब आ जाती है तो उम्र निकल जाना ही माना जाता है, क्योंकि उससे पहले तो जो उम्र होती थी बच्चों की वो 25 के बाद ही निकलना मानते थे कि 25 की उम्र निकल गई तो विवाह की उम्र निकल गई। लेकिन अभी अगर हम 35 और 40 के बीच में माने जिनकी विवाह की उम्र निकल गई, रिश्ते आना भी बंद हो गए। स्वाभाविक है रिश्ते आना बंद हो जाते हैं, बिल्कुल कोई कारण नहीं होता, फिर भी लोगों के मन में न जाने क्या कारण, क्यों मन में ये वहम आता है कि इस बच्चे का रिश्ता इतनी उम्र तक नहीं हुआ तो ज़रूर कोई ना कोई कारण है। इस वजह से रिश्ते आना बंद हो जाते हैं। एक आध आता है तो वो इस तरह से यही सोच बना के और वो रिश्ता होता नहीं है। तो आज का जो हमारा उपाय है वो इसी तरह का है कि जिन बच्चों की उम्र निकल गई है, जिनके रिश्ते आना बंद हो गए हैं, एक तरह से विवाह बंद ही गया है उनका, और खोलने के लिए उनको एक काम करना होगा। और करना क्या होगा वो बता रही हूँ आगे video में, आप video के लास्ट तक जुड़े रहिएगा। और अगर आप video के लास्ट तक जुड़े रहेंगे तभी पूरा उपाय सुन पाएंगे, क्योंकि कमेंट बॉक्स में बहुत बार सुनती हूँ कि इसका ये क्या करना है वो क्या करना है, तो इसका मतलब यही होता है कि video पूरा देखा नहीं जाता, इसलिए आप पूछते हैं कि क्या करना है। हालांकि गलतियां सब में ही होती हैं, शायद कई बार मैं भी आपको कोई किसी बात से चूक जाती हूँ जो नहीं बता पाती, लेकिन उसका फिर मैं रिप्लाई तुरंत उसी वक्त देती हूँ आपको। आ, एक बात आपसे और कहना चाहूँगी कि video अगर आपको बहुत अच्छा लगता हो, आप प्यार से देखते हो, तो प्लीज़ video को <clears throat> like करें, शेयर करें, और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ज़रूर करें। हमारी हौसला अफजाई होती है और आपका एक शेयर किसी की ज़िंदगी संवार सकता है, आप भी पुण्य के भागी बन सकते हैं। तो मैं आगे बात करूंगी कि नवरात्रि के जो दिन आ रहे हैं, इन दिनों में आप अपने गुरु को स्ट्रोंग करने के लिए लगभग सभी बच्चे अविवाहित और उनके माता-पिता माँ कात्यायनी की पूजा ज़रूर करते हैं, ज़रूर करते हैं। माँ कात्यायनी की पूजा फेमस है, अपने आप में अचूक है बच्चों के विवाह योग बनाने के लिए। तो माँ कात्यायनी की पूजा आप किस तरह से करेंगे मैं आपको बताऊंगी। पहले दिन से ही आपको इस उपाय को करना शुरू करना है। आपको क्या करना है, आपको चाहिए एक ऐसा छल्ला या अंगूठी या कुछ भी जो सोने की हो, सोने की हो। अब बहुत सारे बच्चे ये कहेंगे कि आ, मैं ये लड़के और लड़कियां दोनों के लिए कह रही हूँ, ये नहीं कह रही <clears throat> कि लड़कियां ही इस उपाय को करें, लड़के भी इस उपाय को करें, लेकिन एक सोने की अंगूठी होनी चाहिए या एक सोने का छल्ला होना चाहिए, यानी कि रिंग एक होनी चाहिए। अब आप कहोगे कि ज़रूरी नहीं है कि सब बच्चों के पास सोने की रिंग हो, तो सोने के एवज में गुरु भगवान को स्ट्रॉन्ग करने के लिए आप जानते हैं बृहस्पति भगवान को प्रतीक करता है सोना और पीतल दोनों ही, तो आप सोने की जगह पीतल की रिंग लेके आइए बाज़ार से। नवरात्रि शुरू हो उससे पहले एक रिंग लेके आ जाएं, आपकी तर्जनी अंगुली के नाप की, सीधे राइट राइट हैंड के तर्जनी अंगुली के, यानी कि जिससे आप तिलक करते हैं, या लास्ट की जो अंगुली है सबसे छोटी उसके पास वाली जो अंगुली है, इस अंगुली के जो ये मैं दिखा रही हूँ, इस अंगुली के नाप की एक पीतल की रिंग ले आइए। और जो अफोर्ड कर सकते हो कि सोने की ही रिंग बना सकते हैं वो सोने की बनवा लें, बहुत अच्छी बात है, क्योंकि तुरंत विवाह के योग बनते हैं सोने से तो, क्योंकि गुरु भगवान आपके स्ट्रोंग होते हैं और माँ कात्यायनी की पूजा में भी इसका बहुत महत्व है। तो ऐसी एक रिंग लेके आके <clears throat> आपको पहले दिन ही पूजा करना है। देखिए, मैंने पहले भी एक video बनाया था कि बच्चे ये ना सोचे कि छठे दिन हमें माँ कात्यायनी की पूजा करनी है। छठे दिन तो इस रिंग का उपाय करना है आपको, लेकिन उससे पहले आपको माँ कात्यायनी की इमेजिन करते हुए माँ दुर्गा की मूर्ति में ही अगर माँ कात्यायनी की मिल जाए आपको फ़ोटो तो बहुत अच्छी बात है, अन्यथा माँ दुर्गा की फ़ोटो में ही आप घट स्थापना करें, सामने मूर्ति लगाएं, चित्र लगाएं, उसमें आप इमेजिन करते हुए माँ कात्यायनी का इस उपाय को करना शुरू करें। आपको उस दिन <clears throat> आप सारी पूजा आराधना कर लें। एक तो आप दो फूल पीले रंग के चढ़ाना मत भूलिएगा। माँ दुर्गा को माँ कात्यायनी का इमेजिन करते हुए हाथ जोड़ के नमस्कार करते हुए आंखें बंद करके माँ कात्यायनी को कहिए कि मैं आपको दो फूल अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए अर्पित कर रही हूँ या कर रहा हूँ। ये दो फूल अर्पित करना पीले वाले रोजाना नौ दिन तक मत भूलिएगा। ये एक काम कह रही हूँ। पहले दिन ही <clears throat> आपको माँ कात्यायनी के आगे यानी कि माँ दुर्गा के आगे वो पीला छल्ला जो है, जो पीली रिंग है पीतल की या सोने की जो भी है, वो आपने वहाँ अर्पित कर देनी है। उनके आगे उनके चरणों में ये रिंग अर्पित कर देनी है। और इसके साथ ही एक छोटा सा काम और करना है आपको, और करना है उस तर्जनी अंगुली से ही करना है जिस जिसका ये उपाय है। <clears throat> आपको क्या करना है कि एक छोटा सा मिट्टी का एक दीपक ले लीजिएगा और दीपक लेने के बाद उसमें रोज़ाना आप अपनी सारी पूजा आराधना करें, लेकिन उस मिट्टी के दीपक में माँ कात्यायनी के आगे एक दो कपूर की टिक्की जलाइएगा, टिक्कियाँ उसमें रख दीजिएगा, जलाइएगा। और आपकी जो ये तर्जनी अंगुली है ना, उसको शामिल करते हुए हाथ से, सीधे हाथ से तर्जनी अंगुली साथ लगा के या फिर जैसे हवन में सामग्री डालते हैं उस तरह से एक जो पहली वाली उंगली होती है उसको छोड़ के अंगूठा और तीन अंगुलियों से सरसों, आपको जो पीली राई होती है, पीली सरसों या पीली राई जिसे कहा जाता है, उसे उठा के और जलते हुए कपूर पर डालना है आपको। और ओम कात्यायनी नमः, ओम कात्यायनी नमः, ओम कात्यायनी नमः का जप निरंतर आपके अंदर चलना चाहिए। चाहे बोल बोल के जप लें, बोलते रहें उसको, चाहे आप उसको मानसिक जप करते रहें, लेकिन ये कपूर के अंदर इस तीन अंगुलियों और एक अंगूठे से उठा के सरसों आपको चुटकी भर उसमें डालना है। ये नौ बार डाल दीजिएगा और नौ बार माँ कात्यायनी के मंत्र का जप कर लीजिएगा। <clears throat> ज़्यादा बार करें आपकी इच्छा, लेकिन नौ बार करना है इसको, ये कर लीजिएगा। और अंगूठी आपकी चढ़ी रहेगी माँ कात्यायनी के आगे। और जब छठा दिन आएगा, छठा नवरात्रा माँ कात्यायनी का, उस दिन इस अंगूठी को उठा के पूजा करने के बाद, जो ये पूजा है इसको करने के बाद इस अंगूठी को अपने जो तर्जनी अंगुली है सीधे हाथ की, उसमें धारण कर लीजिएगा इस अंगूठी को। पहले जिस दिन पहले दिन चढ़ाएं तो थोड़ा गंगा जल से पानी से धो वो के साफ करके फिर चढ़ाएं। अच्छा, इसको पहन लें अंगूठी को उस दिन, छठे दिन माँ कात्यायनी की पूजा करने के बाद। लेकिन जो कपूर और सरसों का यानी कि पीली राई का जो उपाय मैंने कहा है वो आपका नौ दिन तक चलेगा। नौ दिन उसको वैसे ही करें <clears throat> माँ कात्यायनी के जप करते हुए, और आप देखेंगे कि आपके विवाह के तुरंत योग बनना शुरू हो गए हैं। और नौवें दिन आपको चमत्कार दिखेगा एक। <clears throat> आप नौ दिन तक माँ कात्यायनी का ये उपाय करके देखिए, शीघ्र विवाह के योग बनेंगे। और अविवाहित बच्चों को ये काम जरूर करना चाहिए। video आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करना और कमेंट बॉक्स में जय माँ कात्यायनी अवश्य लिखना। आपकी मनोकामना शीघ्र पूर्ण होगी। video देखने के लिए धन्यवाद।